C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे, कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक सियद आबिद हुसेन, तारुफे मुसन्निव, सियद आबिद हुसेन, पैदाईश 1896, वफात 1978 डॉक्टर सेयद आबिद हुसेन का वतन दाईपूर, जिला फरूखबाद, उत्तर प्रदेश था आबिद हुसेन की पैदाईश, भोपाल, मध्या प्रदेश में हुई, जहां उनके दादा और वालिद मुलाजमत करते थे सेयद आबिद हुसेन की वालिदा का तालुक लखनओ के एक तालुकादार घराने से था, उनका बच्पन दाईपूर और लखनओ में गुजरा, इप्तिदाई तालीम गाओं के स्कूल में और सानवी तालीम भोपाल में हासल की अलाहबाद यूनिवरस्टी से बी ए पास किया और फिर आला तालीम आक्सफर्ड यूनिवरस्टी, बरतानिया और बर्लिन यूनिवरस्टी जर्मनी में हासल की सेद आबिध हुसेन ने फलसफे में डॉक्टरिट की डिग्री ली जर्मनी से वापिसाकर डॉक्टर जाकिर हुसेन और प्रोफेसर मुहमद मुझीब के साथ जामिया मिलिया इसलामिया में काम करने लगे जामिया मिलिया इसलामिया में काम करने के साथ साथ डॉक्टर आबिध हुसैन तस्नीफ तालीफ का काम भी करते रहे उन्होंने सबसे पहले 1926 में एक ड्रामा पर्दे गफलत लिखा जर्मन जबान की कई किताबों का अर्दू में तर्जमा किया जिन में गोईटे की फाउस्ट सबसे एहम है डॉक्टर आबिध हुसैन ने महात्मा गांधी की खुदनविष्ट का तर्जमा तलाश हक के नाम से और पंडित जवाहरलाल नहरू की डिसकावरी आफ इंडिया का तर्जमा तलाश हिंद के नाम से अर्दू में किया अर्दू के अलावा अंग्रेजी में भी कई किताबे लिखी जिन में कौमी तहजीब का मसला और हिंदूस्तानी मुसल्मान आईने अईयाम में अर्दू अंग्रेजी दोनों जबानों में शाया हुई उन्होंने अर्दू के इल्मी सर्माए में काबल इकद्र इजाफे किये वो दो मशहूर जराइद इसलाम और असर जदीद और इसलाम एंड दा मॉडन एज के बानी मुदीर भी रहे चोरी और उसका कफारा गांधी जी की आप बीती के अर्दू तर्जुमे से माखूज है सफ़ साथ आप बीती चोरी और उसका कफारा हाइ स्कूल में जिन लड़कों से मुझसे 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 अउकात में दोस्ती रही उन में से दो कल्बी दोस्त कहे जा सकते हैं एक से मेरी दोस्ती ज्यादा दिन नहीं रही मैंने उसे नहीं छोड़ा बलके उसने मुझे छोड़ दिया इस गुसूर पर कि मैंने दूसरे से मेल जोल पैदा किया इस दूसरी दोस्ती को मैं अपनी जिन्दगी का एक अलमनाक वाकिया समझता हूँ ये बहुत दिन कायम रही मैंने इसे इसलाह के जोश में शुरू किया था मेरा ये रफीक असल में मेरे मंझले भाई का दोस्त था ये दोनों हमसबक थे मैं उसकी कमजोरियों से वाकिफ था मगर उसे वफादार दोस्त समझता था मेरी मा ने, मेरे बड़े भाई ने, मेरी बीवी ने मुझे मतनब्ह किया कि तुम्हारी सिहत खराब है बीवी की बात तो मैं शोहरी के गरूर में कब सुनता था लेकिन मा और बड़े भाई की राय के खिलाफ अमल करने की मुझे में हम्मत ना थी फिर भी मैंने उनसे उज्जर माज़रत की और कहा मैं जानता हूं कि उसमें वो कमजोरिया हैं जो आपने बताई मगर आपको उसकी अच्छाईयों की खबर नहीं वो मुझे गुमराह नहीं कर सकता क्योंकि मैं उससे इस नियत से मिलता हूं कि उसकी इसलाह करूं मुझे यकीन है कि अगर वो अपने अत्वार दुरुस्ट करे तो बड़ा अच्छा आदमी हो जाएगा मेरी इलतेजा है कि आप मेरी तरफ से तरद्द ना करें इस से उनका इत्मीनान तो नहीं हुआ मगर उन्होंने मेरी तवज्जीहा मान ली और मुझे मेरी राह चलने दिया आगे चलकर मुझे मालूम हुआ कि मेरा अंदाजा गलत था जो शखस किसी की इसलाह करना चाहता है वो उसके साथ शीरो शक्कर होकर नहीं रह सकता सची दोस्ती रूहानी इत्तिहाद का नाम है जो इस दुनिया में बहुत कम होता है सिर्फ उन ही लोगों में जिनकी तवियत एक सी हो दोस्ती पूरी तरह मुकमल और पायदार हो सकती है दोस्तों में हर एक का असर दूसरों पर पढ़ता है इसलिए दोस्ती में इसलाह की गुनजाइश बहुत कम है मेरी राए में किसी एक शखस से एक जान दो कालिब हो जाने से परहेज करना चाहिए क्योंकि इनसान पर बनिस्बत नेकी के बदी का असर जल्दी पढ़ता है और जो शखस खुदा का दोस्त होना चाहता है उसे लाजम है कि या तो अकेला रहे या सारी दुनिया से दोस्ती करे मुम्किन है कि मेरी राए गलत हो मगर मुझे तो कल्बी दोस्ती पैदा करने में नाकामी होई जिन दिनों में मेरी मुलाकात उस दोस्त से हुई राजकोट में रिफार्म का बड़ा जोर था उसने मुझे बताया कि हमारे बहुत से उस्ताद छुपकर शराब और गोश्त का इस्तेमाल करते हैं उसने राजकोट के बहुत मशखूर आदमियों के नाम भी लिए जो उस जमात में शरीक थे उसने कहा कि इस जुमरे में हाई स्कूल के बाद लड़के भी हैं मुझे ये सुनकर ताज़ब और रंज हुआ मैंने अपने दोस्त से इसका सबब पूछा तो उसने कहा हमारी قوم गोश्ट नहीं खाती इसलिए कमजोर है अंग्रेज लोग गोश्ट खाते हैं इसलिए वो हम पर हकूमत करने के काबिल है तुम जानते हो मैं कैसा मजबूत हूँ और कितना तेज दोरता हूँ इसका सबब यही है कि मेरी घिज़ा गोश्ट है गोश्ट खाने वालों के फोड़े फुनसी नहीं निकलते और कभी निकल भी आएं तो जल्द अच्छे हो जाते है हमारे उस्ताद और हमारे दूसरे बड़े आदमी जो गोश्ट खाते हैं एहमक नहीं है गो जानते हैं कि इसमें क्या खूबियां है तुम्हें भी इसकी तकलीद करना चाहिए आखिर आजमाईश का नहीं में क्या हरज है तुम आजमा कर देखो कि गोश्ट खाने से कैसी ताकत आती है गोश्ट खाने की ताईद में ये सारी दलीलें एक ही नशिस्त में पेश नहीं की गई ये इस तूल तुईल इस्तद्लाल का खुलासा है जिससे मेरा दोस्त मुझ पर वक्तन फवक्तन असर डालता रहा मेरे मंजले भाई पहले ही मगलूब हो चुके थे इसलिए वो मेरे दोस्त की दलीलों की ताईद करते थे मैं वागए अपने भाई और उस दोस्त के मुकाबले में बिलकुल मर्यल मालूम होता था वो मुझ से ज्यादा कवी और जफाकश भी थे और जर्री भी इस दोस्त के कारणामों ने मुझ पर जादू सा कर दिया वो बहुत दूर तक और बड़ी तेजी से दोड सकता था कूद भांद में मशाक और सक्त से सक्त जिस्मानी सजा बरदाश्ट कर लेता था वो मुझे अक्सर अपने कारणामें दिखाया करता था और ये काइदे की बात है कि इनसान दूसरों में वो सिफ़तें देखकर जो उसमें नहों दंग रह जाता है इसके बाद मेरे दिल में वलवला उठा कि उसके जैसा बनूँ मैं ना कूद सकता था ना दोर सकता था मैंने सुचा कि मैं भी उसकी तरह मजबूत क्यों ना हो जाओं फिर मैं बुजदिल भी था मुझे हर वक्त चोरों भूतों और सांपों का खटका रहता था रात को घर से बाहर कदम रखने की हिम्मत ना पड़ती थी अंधेरे से मेरी रूह फणा हो जाती थी दिपीट मेरे लिए अंधेरे में सोना तकरीबन नामुमकिन था क्योंकि मुझे वहम होता था कि एक तरफ से भूत चले आ रहे हैं दूसरी तरफ से चोर तीसरी तरफ से सांप बगेर कमरे में रोशनी रखे मुझे सोते ना बनता था मैं अपने खौफ को अपनी कमसिन बीवी पर क्यों कर जाहर करता मैं जानता था कि उन में मुझे ज्यादा हम्मत है और मुझे अपने उपर शर्म आती थी उन्हें सापों और भूतों का कोई डर न था वो अंधेरे में हर जगा चली जाती थी मेरे दोस्त को मेरी इन कमजोरियों का हाल मालूम था वो कहता था कि मैं जिन्दा साप हाथ पर रख सकता हूँ चोरों का मुकाबला कर सकता हूँ और भूतों का कायल ही नहीं हूँ ये गोश्ट खाने की बरकत है इन सब बातों का मुझे पर काफी असर पड़ा मैंने हत्यार डाल दिये मुझे रफ़ता रफ़ता यकीन होने लगा कि गोश्ट खाना अच्छा है इससे मुझे में कुवत और जुरॉत पैदा हो जाएगी और अगर सारा मुलक गोश्ट खाने लगे तो अंग्रेज मगलूब हो जाएंगे अब तजर्बा शुरू करने के लिए एक दिन मुकर्र हुआ उसे पोशीदा रखना बहुत जरूरी था सारा गांधी खानदान वेश्टनव था और मेरे वालदेन तो बड़े पके वेश्टनव थे वो पाबंदी से हवेली जाया करते थे बलके खुद हमारे खानदान के जुदागाना मंदिर भी थे जैन मत का गुजरात में बहुत जोर था और उसका असर हर वक्त हर जगा नज़र आता था गुजरात के जैन और वेश्टनव लोगों को गोश्ट खाने से जितनी सक्त नफरत थी उसकी मिसाल ना हिंदुस्तान में मिलती है और ना किसी और मुलक में मेरी विलादत और परवरिश इस माहौल में हुई थी और मुझे अपने वालदेन से बड़ी महबत थी मैं जानता था कि जिस दम वो मेरे गोश्ट खाने की खबर सुन पाएंगे सदमे के मारे मर जाएंगे सच्चाई की महबत ने मुझे और भी ज्यादा इहत्यात पर मजबूर कर दिया मैं ये नहीं कह सकता कि मुझे उस वक्त इसका हैसास ना था कि अगर मैंने गोश्ट खाना शुरू कर दिया तो वालदेन को धोका देना पड़ेगा लेकिन मैंने दिल में ठान ली थी कि रिफॉर्म जरूर करूंगा इसमें जबान की चाट को दखल ना था मैंने गोश्ट के मज़े की कोई खास तारीफ नहीं सुनी थी मगर मैं चाहता था कि मैं कवी और बहादूर हो जाऊं और मेरे देश के लोग भी ऐसे ही हो जाएं ताके हम अंग्रेजों को शिकस्त दें और हिंदोस्तान को आज़ाद करा लें सुराज का लफ़ मैंने अब तक नहीं सुना था मगर आजादी के मानी जानता था रिफॉर्म के जोश ने मुझे अंधा कर दिया मैंने इस बात को मख़ी रखने का बंदोस्त किया और अपने दिल को समझा लिया कि महज इस फेल को वालदین से चुपाना हक से इनहराफ नहीं है आखिर वो दिन आ गया उस वक्त मेरा जो हाल था उसे पूरी तरह बयान करना मुश्किल है एक तरफ तो रिफॉर्म का जोश और जिन्दगी में एक एहम तबदीली की जिद्दत का लुट्फ था और दूसरी तरफ इसी काम को चोरों की तरह छुप कर करने की शरम थी मैं नहीं कह सकता दोनों में से कौन सी चीज मुझ पर गालिब थी हमने दरिया के किनारे जाकर एक गोशे तनहाई ढूंडा और मैंने अपनी उमर में पहली बार गोश्ट देखा उसके साथ तनूरी रोटी भी थी मुझे दोनों चीजों में से कोई चीज पसंद ना आई बकरी का गोश्ट चमले की तरह सक्त था मुझसे किसी तरह नहीं खाया जाता था मुझे कैह हो गई और खाना छोड़ कर उठना पड़ा उसके बाद की रात बड़ी बुरी तरह गुजरी मुझे बड़ा हौलनाक खौर नजर आया जब आख लगती थी तो ऐसा मालू होता था कि जिन्दा बकरी मेरे पेट के अंदर मिम्या रही है और मैं घबरा कर उचल पड़ता था मगर मैं अपने दिल को समझाता था कि गोश्ट का खाना फर्ज है और इससे मुझे कुछ तस्कीन हो जाती थी मेरा दोस्त आसानी से हार मानने वाला न था अब उम्दा मसाले डाल कर गोश्ट के मज़ेदार खाने पकाने लगा खाना खाने के लिए हमें एक दर्या के किनारे सुनी जगा ढूनने की जरूरत न थी बलके एक रियास्त के मकान में खाते थे जिसमें खाने का अलाहिदा कमरा मेज कुरसी से सजा हुआ था मेरे दोस्त ने वहां के बड़े बावर्ची से साजबाज करके ये इंतिजाम किया था मैं इस लालच में आ गया मुझे बोटी से कराहत थी वो दूर हो गई बकरी पर तरस आता था वो जाता रहा और अब गोश्त की बोटी में तो नहीं मगर सालन में मज़ा आने लगा ये सिलसला करीब करीब एक साल तक चलता रहा लेकिन इस अर्से में गोश्त की दावतें सब मिलाकर च्छै से ज्यादा नहीं हुई क्योंकि रियास्त का मकान रोज रोज नहीं मिलता था और फिर ये दिक्कत भी थी कि मज़ेदार खानों में अकसर सर्फा बहुत होता था मेरे पास इस रिफार्म की कीमत अदा करने के लिए दाम न थे इसलिए हर मरतबा खर्च का इंतिजाम मेरे दोस्त ही को करना पड़ता था मुझे कुछ खबर न थी कि वो कहां से इतना रुपया लाता है मगर किसी न किसी तरह वो ले ही आता था क्योंकि वो इस पर तुला हुआ था कि मुझे गोश्ट खाने का आदी कर दे मगर आखिर उसकी आमदनी भी महदूद ही होगी इसलिए बहुत कम दावते हो सकी और वो भी तवील वक्फों के बाद जब कभी मैं ये चोरी की दावते उड़ाता तो जाहर है कि घर आकर खाना नहीं खा सकता था मेरी वालदा कुदरती तोर पर खाने के लिए इसरार करती और ख्वाहिश ना होने का सबब पूछती थी मैं उनसे कह देता था आज मुझे भूख नहीं है मेरे हाजमे में कुछ खराबी है ये बहाने करने पर मेरा दिल मुझे मलामत करता था मैं जानता था कि जूट बोल रहा हूं और वो भी अपनी वालदा से मुझे ये भी मालूम था कि अगर मेरे बाप को मेरे गोश्ट खाने की खबर हो गई तो उन्हें बहुत सक्त सद्मा होगा ये ख्याल मेरे लिए सोहान रूह था इसलिए मैंने अपने दिल में कहा अगर्चे गोश्ट खाना बहुत जरूरी चीज़ है और ये भी कि बहुत जरूरी है कि मुलक में घिजा की इसलाह की जाए लेकिन अपने माबाप को धोका देना और उनसे जूट बोलना गोश्ट ना खाने से भी बदतर है जब तक वो जिन्दा हैं गोश्ट खाना मुम्किन नहीं जब वो ना रहेंगे और मैं आज़ाद हो जाऊँगा तो खुलम खुला गोश्ट खाऊँगा लेकिन मैं उस वक्त तक इससे परहिज करूँगा इस पुर्खलूस ख्वाहिश की वज़ा से अपने वालदین से जूट ना बोलूँ मैंने गोश्ट छोड़ दिया मगर अपने दोस्ट की सहुबत ना छोड़ी उसकी इसलाह करने के जोश्ट ने मुझे बरबाद कर दिया था मगर मुझे इसका बिलकुल एहसास ना था मुझे अभी अपनी चंद और लगजिशों का जिकर करना है जो गोश्ट खाने के जमाने में और उससे पहले मुझे से सरज़द हुई उनका सिलसला मेरी शादी के वक्त से या उसके थोड़े ही दिन बाद शुरू होता है मेरे एक अजीज को और मुझे सिगरेट पीने का चसका लग गया ये बात न थी कि हम इस आदत को अच्छा समझते हों या सिगरेट की खुश्बू पर रीजे हों हमें तो सिर्फ मुझे से धुआ निकालने में एक ख्याली लुटवाता था मेरे चचा इसके आदी थे और जब उन्हें सिगरेट पीते देखते थे तो हमारा जी चाहता था कि उनकी तरह हम भी पीए मगर हमारे पास दाम तो थे नहीं इसलिए हमने इब्ददा इस तरह की कि हम सिगरेट के टुकले जो हमारे चचा पीकर फेंक देते थे चुरा लाते थे मगर ये टुकले हर वक्त नहीं मिल सकते थे और उनसे धुआ भी ज्यादा नहीं निकलता था इसलिए हमने नौकरों के जेब खर्च में से पैसे चुराना शुरू किये कि हंदुस्तानी सिगरेट खरीदें मगर मुसीबत ये थी कि उन्हें रखें कहां क्योंकि जाहर है कि हम बढ़ों के सामने तो सिगरेट पी नहीं सकते थे चंद हफ़ते तक तो हम किसी ना किसी तरह उन चुराय हुए पैसों से काम चलाते रहे इस अरसे में हमने सुना कि एक दरक्त की डाल में मसामात होते हैं और उसके टुकले सिगरेट की तरह पी जा सकते हैं हम उन्हें ले आए और पीना शुरू कर दिया लेकिन इन चीज़ों से हमारी तसली ना होती थी आजादी ना होना हमें खलने लगा हम से ये बरदाश्ट ना होता था कि हम बगहर बड़ों की इजाज़त के कुछ ना कर सकें आखर जिन्दकी से मतनफर होकर हमने खुदकुशी की ठान ली मगर अब ये सवाल था कि खुदकुशी कैसे की जाए जहर खाएं तो जहर कहां से लाएं हम से किसी ने कहा कि धतूरे के बीज जहरे कातिल हैं हम डोड़े हुए जंगल में गए और बीज ले आए हमने शाम के वक्त को इस काम के लिए मुबारक समझा हम केदार जी मंदिर में गए वहां के चराग में घी डाला दर्शन लिए और कोई सूनी जगा ढूरने लगे मगर हमारी हिम्मत ने जवाब दे दिया फर्स करो के हम फौरण ना मरे और आखिर मरने से फाइदा ही किया आजादी नहीं है तो ना सही इसी हालत को क्यों ना बरदाश्ट करें फिर भी हम दो तीन बीज निगल ही गए हम दोनों मौत से डर गए और हमने ते किया कि राम जी मंदिर जाकर हवास दुरुस्त करें और खुदकुशी का ख्याल छोड़ दें मुझे मालूम हो गया कि खुदकुशी करना इतना सहल नहीं जितना उसका इरादा करना और उस दिन से जब कभी मैं सुनता हूँ कि फला शख्स खुदकुशी की धंकी दे रहा है तो मुझे पर बहुत कम असर होता है खुदकुशी के ख्याल का नतीज़ ये हुआ कि हम दोनों ने सिगरेट के टुकले पीना और सिगरेट के लिए नौकरों के पैसे चुराना छोड़ दिया जब से मैं बाले हुआ हूँ मुझे कभी तंबाकु पीने की खुआहिश नहीं हुई और मैं इस आदत को तहजीब के खिलाफ सफाई के खिलाफ और मुजिर समझता हूँ ये बात मेरी समझ में कभी न आई कि सारी दुनिया में लोग तंबाकु पीने पर क्यों जान देते हैं मुझसे तो रेल के डबे में जहां तंबाकु पीने वाले भरे हों नहीं बैठा जाता मेरा दम घुटने लगता है सफाई 65 लेकिन इस से कहीं बड़ी चोरी का मैं कुछ दिन बाद मुर्तकिब हुआ जब मैंने पैसे चुराए तो मेरी अमर 12-13 साल की बलके उस से भी कम थी दूसरी चोरी के वक्त मैं 15 बरस का था इस बार मैंने अपने गोश्ट खाने वाले भाई के बाजू बंद से एक सोने का टुकड़ा चुराया ये भाई 25 रुपए के मकरूज थे वो बाजू पर खालिस सोने का बाजू बंद बांधा करते थे उन में से एक टुकड़ा काट लेना कोई मुश्किल बात ना थी चुनाच ऐसा किया गया और करजदा हो गया लेकिन इतना संगीन जुर्म था कि मुझसे किसी तरह बरदाश्ट नहीं हो सकता था मैंने एहद कर लिया कि फिर कभी चोरी ना करूंगा मेरा ये भी इरादा हुआ कि अपने वालिद के सामने जुर्म का एतराफ कर लूँ मगर हिम्मत न पड़ती थी ये बात न थी कि मुझे वालिद के हाथ से मार खाने का डर हो जहां तक मुझे याद है उन्होंने हम लोगों को कभी नहीं मारा खौफ था तो ये कि उन्हें बहुत दुख होगा आखिर में ये फैसला किया कि मैं एतराफ नामा लिखकर अपने वालिद को दूँ और उनसे मुआफी की दर्ख़ास्त करूँ मैंने सारा वाकिया एक कागज पर लिखा और खुद ले जाकर उन्हें दिया उस रुके में मैंने ना सिर्फ अपने जुर्म का एतराफ किया बलकि ये खुआहिश भी की कि मुझे इसकी काफी सजा दी जाए और आखिर मैं उनसे दर्ख़ास्त की कि मेरे कुसूर के बदले वो अपना दिल न कुढ़ाएं मैंने इस बात का एहद किया कि फिर कभी चोरी न करूंगा मैंने एतराफ नामा उन्हें दिया तो मैं काप रहा था वो उन दिनों नासूर में मुब्तिला थे और साहिब फराश थे एक खुर्रे तख़त पर लेटे रहते थे मैंने रुका उन्हें दे दिया और चौकी के सामने बैठ गया उन्होंने उसे अवल से आखर तक पढ़ा और मुथियों के कत्रे टप टप उनके रुखसारों पर और कागस पर गिरने लगे दम भर वो आँखें बंद करके सोचते रहे उसके बाद उन्होंने रुका भाड़ कर फेंक दिया वो उसे पढ़ने के लिए पहले बैठ गए थे अब वो फिर लेट गए मैं भी रोने लगा मैं देख रहा था कि उन्हें कैसा दुख है अगर मैं नकाश होता तो आज इतने दिन के बाद भी पूरे मन्जर की तस्वीर खीश देता इस वाके की याद मेरे दिल में अब तक तासा है और महबत के मोतियों ने मेरे दिल को पाक कर दिया और मेरे गुनाह को धो डाला इस महबत को वही खूब जानता है जिसने इसका लुटफ उठाया है ये मेरे लिए अहिमसा का अमली सबक था उस वक्त तो मुझे उसमें सिवाए बाप की महबत के कुछ नजर ना आता था मगर आज मैं जानता हूं कि ये खालिस अहिमसा था जब ये अहिमसा हमागीर हो जाता है तो जिस चीज को छूता है उसकी काया पलड देता है इसकी गुवत की कोई इंतहा नहीं इस तरह का शानदार अफ़ मेरे वालिद की तबियत से बईद था मेरा ख्याल था कि वो खफा हो जाएंगे सर पीट लेंगे मुझे सक्त सुस्त कहेंगे लेकिन उनका सुकून देखकर हैरत होती थी और यकीना इसकी वज़ा यही थी कि मैंने साफ साफ अपने गुनाह का एतराफ कर लिया गुनाह का पूरा एतराफ और आइंदा उससे बाज रहने का एहद ऐसे शक्स के सामने जो उन्हें कुबोल करने का एहल है तौबा की खालिस तरीन सूरत है मुझे मलूम है के मेरे उस अइतराफ से वालिद को मेरी तरफ से पूरा इतमिनान हो गया और उन्हें मुझे जो मुशसे जो मुहबत थी वो बे इंतहा बड़ गई मतरज्ज्ञ सीद आबिद हुसैन मश्क लब्सो मानी कफारा गुनाह या कुसूर का बदला जो कुसूरवार की तरफ से अदा हो कल्बी दोस्त दिली दोस्त, बहुत गरीबी दोस्त मुतनब्बे किया खबरदार किया, आगाह किया उजर माजरत किसी कुसूर या कमी की सफाई के तोर पर जो बात कही जाए तरद्द, परिशानी, उल्जन तवज्जिहा, वज़ा बयान करना, दलील देना एक जान, दो कालिब, इंतहाई दोस्ती गोया जिस्म दो हैं, लेकिन जान एक हिंदूओं का एक फिर्का जो गोश्ट, प्याज लहसुन वगेरा से सक्त परहेस करता है हवेली, बड़ा मकान, यहाँ पर अबादतगाह के लिए इस्तमाल हुआ है साजबाज, साजश, गठ जोड सोहान रूह, रूह को तकलीफ देने वाला लगजश, गलती, भूल चूक, गुम्राही मसामात, जिल्द के बारीक सुराख जिन से पसीना निकलता है मुहलिक, जहर गातिल, वो जहर जिसके खाने से इनसान मर जाए मुहलिक जहर मुर्तकिब, काम में हाथ डालना कुसूरवार साहिब फराश, वो बिमार जो बिस्तर से ना उट सके अहिंसा, खून खराबे और तोड़ फोड में यकीन ना रखना या उन बातों पर अमल ना करना अदम तशद्दूद हमागीर जो सब पर चाया हो अफूँ माफी, दर गुजर गौर करने की बात नमबर एक ये मजमून महत्मा गांधी की आप भी थी My Experiments With Truth के अरदू तरजमे तलाशे हक से लिया गया है मजमून पढ़ते वक्त आपको किसी भी सतर पर ये शुबा नहीं होगा कि ये तरजमा है अच्छे और काम्याब तरजमे की यही खूबी है कि उस पर असल का गुमान हो महत्मा गांधी ने अपनी सवाने लिखते वक्त अपनी शख्सी कमजूरियों को चुपाया नहीं उन पर किसी तरह का परदा नहीं डाला और खुले दिल से अपनी गलतियों और कोताहियों का एतराफ किया और खुद ही अपनी इसलाह की एक अच्छी आपबीती की पहली खूबी यही है कि उसमें किसी तरह का तसन्नो ना हो इस तरह की आपबीतीयां पढ़ने वाले के लिए लुट्फ के साथ साथ इबरत और इसलाह के मवाके भी फराहम करती है मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक इनसान पर बनिस्बत नेकी के बदी का असर जल्दी पढ़ता है ऐसा क्यूं? वाज़े कीजिए नमबर दो महत्मा गांधी ने अपनी गलतियों के कफारे के लिए क्या तरीका अख्तियार किया गांधी जी का एतिराफ नामा पढ़कर उनके वालिद पर क्या असर हुआ? अमले काम नमबर एक एक मजमून लिखिए चोरी एक बुरी आदत है गांधी जी की जिन्दिगी से मुतालिख किताबें हासिल करके उनका मुताला कीजिए गांधी जी की की जी की की जी की जी की। झाल झाल